Hey guys, welcome to Disha classes. तो दोस्तों HCS का जो फर्स्ट पेपर है जीके का वो हो गया है और जैसा कि हमने आपको कहा था, सर ने आपको बताया भी था कि अब थोड़ा सा HCS ने पैटर्न चेंज किया है, कुछ फैक्ट्स पूछती है और कुछ जो है थोड़ा सा डेप्थ नॉलेज वाले, यानी कि जो यूजीसी नेट का पैटर्न है उस तरीके के सवाल पूछती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता रही हूँ सिर्फ, बाकी तो पूरा पेपर जो है हम डिटेल डिस्कस करेंगे कि इस बार जो है बांध के बारे में पूछा गया। जनरली हमने नॉर्मल बांध सारे पढ़ते ही हैं हम, जो हम जनरली पढ़ के जाते हैं, लेकिन इस बार जो बांध पूछे गए हैं वो थोड़े से चर्चित भी थे और उस वजह से इसे यूजीसी नेट में भी पूछा गया था और उसी पैटर्न को फॉलो किया HCS ने। तो अगर हम बात करें जैसे कि निजाम सागर बांध जो कि मंजीरा नदी के ऊपर है, तेलंगाना में यह स्थित है और हैदराबाद के निजाम के नाम पर इसका नाम रखा गया था। दूसरे बांध की अगर हम बात करें तो दूसरा बांध है सोमशिला बांध जो कि पेन्नार नदी के ऊपर स्थित है और आंध्र प्रदेश का जो है ये आंध्र प्रदेश के अंदर ये नदी है और सोमशिला गांव के नाम पर ही इस बांध का नाम रखा गया है। तो जैसे आप देख रहे हैं ना किस तरीके से डिटेल्ड आपको सवाल पूछे गए हैं। फिर है नाथपा झाकरी बांध। नाथपा झाकरी बांध जो कि सतलुज नदी के ऊपर है और हिमाचल प्रदेश में है और अभी हाल फिलहाल में ये बहुत बड़ा टूरिस्ट स्पॉट बना हुआ है। तो नेट का जैसे कि पैटर्न है, चर्चित चीजें पूछना, डेप्थ नॉलेज की चीजें पूछना, वहीं से ये सवाल पूछा गया है। और जो चौथा बांध है वो है लिंगन मक्की बांध जो कि शरावती नदी के ऊपर है और कर्नाटका के अंदर ये है और इसका जो गांव है ये कारगल गांव के ऊपर है, कारगिल नहीं, कारगल गांव के ऊपर। तो इस तरीके से भूगोल की अगर हम बात करें तो डेप्थ नॉलेज के सवाल पूछे गए हैं, जिसने पूरे अच्छे तरीके से सब्जेक्ट पढ़ा है, यूजीसी नेट की भी जो तैयारी कर रहे थे काफी सारे स्टूडेंट नेट क्वालिफाई हैं, तो उस तरीके से जिसने पैटर्न को पढ़ा है, वो फॉलो किया है, उनका जो ये सवाल है ये बिल्कुल सही हुआ होगा। प्लस यूजीसी नेट के साथ साथ ये यूपीएससी के पैटर्न को भी फॉलो करता है। यूपीएससी में भी इसी तरह के सवाल कई बार आपसे पूछे जाते हैं। तो ये एक एग्जाम्पल मैंने आप लोगों को दिया था कि किस तरह का पेपर आया है और भूगोल के स्पेशली किस तरह से सवाल आए हैं। और भी एक एक सवाल को हम डिटेल तरीके से डिस्कस करेंगे, सिर्फ एबीसीडी से काम नहीं कि भाई क्या-क्या चीजें इसमें आई हैं, क्या-क्या डिटेल्ड इसके अंदर रहेंगी। तो ऐसे ही हम आपके साथ पूरा पेपर सॉल्व करेंगे ताकि आपको एक सटीक अपनी आंसर की मिल सके। धन्यवाद।